नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर और मैं हूं आपके साथ रुचिका राज। आज हम बात करने वाले हैं बिहार के बाढ़ की स्थिति के बारे में। सीमांचल हो, मगध हो या फिर हो पाटलिपुत्रा, हर जगह बाढ़ की स्थिति देखने को मिलती है। लेकिन सरकार की तरफ से क्या पुख्ता इंतजाम किए गए हैं इसका तो पता नहीं होता। आपको बताएं कि इस बार भी बाढ़ की स्थिति बनती हुई दिख रही है, चाहे वो बांका हो, सुपौल हो, जहानाबाद हो या समस्तीपुर, हर जगह नदी की जो पानी है वो उफान पर है, यानी लाल निशान तक पहुंच चुकी है। और लगातार मौसम विभाग की तरफ से हाई अलर्ट जारी किया जा रहा है कि वज्रपात और भारी बारिश की संभावना जताई जा रही है। लेकिन सरकार की तरफ से अब तक ऐसे कोई भी पुख्ता इंतजाम नहीं किए गए हैं जिससे बिहार को बाढ़ से बचाया जा सके और लोगों को राहत दी जा सके। आइए हम आपको इस पूरे वीडियो में बताएंगे कि किन-किन जगहों पर बाढ़ की क्या स्थिति हो सकती है, यानी किन-किन जगहों पर पानी का जलस्तर का क्या, अ, सेंटीमीटर है, कितने पानी और बढ़ेंगे तब बाढ़ की स्थिति हो जाएगी बिहार में। सुपौल के डगमारा बांध के टूटने को बंद करने में अब भी जल संसाधन विभाग के इंजीनियर लगे हुए हैं। गंगा का जलस्तर अक-, बक्सर में डेढ़ मीटर से ज्यादा तो पटना में लगभग तेईस सेंटीमीटर ऊपर चढ़ा है। हालांकि अब भी यह नदी लाल निशान से एक मीटर से ज्यादा नीचे बताया जा रहा है। दूसरी प्रमुख नदियों में बूढ़ी गंडक आती है। बूढ़ी गंडक मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर में लाल निशान से नीचे है। रोसड़ा में मात्र बाईस, अ, सेंटीमीटर ऊपर है। बागमती में भी नीचे आई है। मुजफ्फरपुर में, अ, छप्पन और दरभंगा में लाल निशान से 18 सेंटीमीटर ऊपर बताई जा रही है। अगर हम बात कर ले फल्गु, तो फल्गु नदी में अब उफान पर है। इसके कारण नालंदा से जहानाबाद का सीधा संपर्क भंग हो गया है। एनएच 110 पर वाहनों का परिचालन बंद हो गया है। जहानाबाद से बिहार शरीफ जाने वाले यात्रियों को अब हुलसागंज सुकन्या रोड का सहारा लेना पड़ रहा है। अगर हम बात कर लें अब बांका की, तो बांका में चांदन नदी पर बना डाइवर्जन शनिवार को नदी में बह गया। दो दशमलव पचहत्तर किलोमीटर के डाइवर्जन का करीब 500 मीटर का हिस्सा नदी में समा गया है। पानी का तेज बहाव धीरे-धीरे आगे भी ध्वस्त करता जा रहा है। एक ओर जहां बांका दो भागों में बट गया, वहीं दूसरी ओर आवागमन बाधित हुई है। बांका ढाका मोड़ होते हुए झारखंड से संपर्क टूट गया है। साथ ही बांका समेत चार प्रखंडों के करीब दस लाख से अधिक लोगों का संपर्क जिला मुख्यालय से टूट गया है। तीन दिनों से ही हो रही बारिश से नदी का जलस्तर बढ़ गया है। पूर्वी चंपारण के केसरिया प्रखंड के ढेका गांव के पास बना पुल शुक्रवार की देर रात बाढ़ के पानी के दबाव से ध्वस्त हो गया।
पुल का कुछ हिस्सा बाढ़ के पानी के साथ बह गया, जिससे कि ढेखा गांव में आने जाने का रास्ता बंद हो गया है। ग्रामीण नाव की मदद से आवागमन कर रहे हैं। गया के फल्गु नदी में पानी नहीं होता, लेकिन इस बार भी फल्गु नदी में पानी उफान पर है और अगर इसी तरीके से जलस्तर बढ़ता रहा तो एक समय आएगा जब गया भी डूब सकता है। अब इसे लेकर के सरकार को ध्यान देना चाहिए कि जिन नदों, नदी की जलस्तर बढ़ रही है उन्हें किसी तरह रोका जा सके, ताकि अगर भारी बारिश होती है तो बाढ़ की स्थिति ना बने, लोगों को दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़े। और भी ऐसे ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए न्यूज़ पीआर। नमस्कार।